So hello everyone, welcome back to Illume Biology. Excretion वाले चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। आज ही लास्ट वीडियो है एक्सक्रीशन का, ठीक है। एनसीईआरटी रिकैप सीरीज चालू है और आज हम लोग फाइनली पूरी फिजियोलॉजी पढ़ने के बाद एक्सक्रीशन की आज हम डिस्कस करेंगे about disorders of the excretory system. यानी जब Excretory System प्रॉपर काम नहीं करता आपका, तो आपकी बॉडी में किस तरह के डिसऑर्डर्स या डिजीज़ प्रोड्यूस होते हैं वो हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखो, Excretory System में बेसिकली आपको पता ही है किडनी मेजर ऑर्गन है इसका, ठीक है। तो इस किडनी से एसोसिएटेड कौन-कौन से डिसऑर्डर्स हमको पढ़ने हैं आज इस वीडियो में, वो हम लोग देखते हैं एक बार। देखो, सबसे पहले मैं बात करूंगा यूरेमिया की, फिर रीनल कैलकुलाई और उसके बाद में Glomerulonephritis। देखो, पहले मैं एक बार इन शॉर्ट आपको अगर सब बताना चाहूँ ये टर्म्स कैसे बने वो देखना चाहें तो मैंने आपको देखो लास्ट टाइम भी बताया था, और इनफैक्ट हर बार जब इस तरह के वर्ड्स आते हैं तो मैं आपको सफिक्स या जो कॉमन वर्ड्स यूज़ होते हैं तो बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं हम कि अगर किसी के पीछे सफिक्स लग रहा है एम आई ए तो इसका मतलब होगा कि वो ब्लड से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड? ब्लड से रिलेटेड, जैसे कि एनीमिया, ठीक है। तो यूरेमिया का मतलब क्या हो गया? तो यूरेमिया का सिंपल सा मतलब हो गया urea in blood, urea in blood but excess में। नॉर्मली जितना ब्लड में यूरिया होता है अगर उसका लेवल बढ़ने लगे तो उस कंडीशन को कहते हैं यूरीमिया। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर ब्लड में यूरिया बढ़ रहा है इसका मतलब कौन सा ऑर्गन में दिक्कत है? किडनी में दिक्कत है। ब्लड से यूरिया फिल्टर करने का काम किडनी का है। किडनी अगर प्रॉपर काम नहीं कर रही, नॉन डिसफंक्शनल है, तो, uh, that means कि ब्लड में यूरिया बढ़ेगा और उस कंडीशन को हम कहते हैं यूरीमिया। तो आज इस वीडियो में हम पहले तो ये देखेंगे कि यूरीमिया से क्या-क्या दिक्कत हो सकती है और, uh, अगर ऐसे केसेस में जिसमें समझो किडनी फेलियर है या किडनीज प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रही और यूरिया ब्लड में बढ़ता जा रहा है, यूरिया आपने को पता है नाइट्रोजनस वेस्ट है और नाइट्रोजनस वेस्ट है मतलब कि वो एक टॉक्सिक भी है, तो अगर वो ब्लड में बढ़ता रहेगा तो ये तो दिक्कत वाला काम है। तो इस यूरिया को ब्लड से फिर कैसे बाहर निकालते हैं वो हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। सेकंड, फिर हम बात करेंगे रीनल कैलकुलाई की। रीनल मीन्स किडनी और कैलकुलाई बेसिकली वर्ड यूज़ करते हैं स्टोन के लिए। तो रीनल किडनी, रीनल कैलकुलाई का मतलब हो गया रीनल स्टोन यानी किडनी स्टोन। ये सुना होगा आपने, बहुत कॉमन बीमारी है आज के टाइम पे कि उसकी किडनी में स्टोन है, तो that, that is renal calculi. और उसके बाद हम बात करेंगे Glomerulonephritis। इसमें भी अगर आपको मैंने बहुत बार बताया कि जब भी हम किसी, अ, वर्ड में पीछे, अ, जो फिक्स है वो यूज़ करते हैं आइटिस, तो आइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन, आइटिस इन्फ्लामेशन को शो करता है। तो Glomerulonephritis का सिंपल सा मीनिंग हो गया कि जो ग्लोमेरुलस है उस ग्लोमेरुलर पार्ट में क्या हो रखा है, इन्फ्लामेशन। तो ये सब चीज़ें हम यहाँ पे अब डिस्कस शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करता हूँ यूरेमिया। यूरेमिया का मतलब हो गया अगर आपकी ब्लड में यूरिया का लेवल बढ़ने लगे तो उसको कहा जाता है यूरेमिया। और ऑब्वियसली यूरेमिया का रीज़न क्या है? माल फंक्शनिंग ऑफ किडनीज, यानी किडनीज अगर प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रही, यूरिया एक्सक्रीट नहीं कर पा रही, यूरिया एक्सक्रीट नहीं कर पा रही तो यूरिया ऑटोमेटिकली ब्लड में बढ़ने लगेगा। ठीक है, तो माल फंक्शनिंग ऑफ किडनीज की वजह से एक्यूमुलेशन होता है यूरिया का ब्लड में और उस कंडीशन को कहा जाता है यूरेमिया। और अगर ये कंडीशन इसी तरह से चलती रही तो ultimately it will lead to kidney failure, है ना, renal failure. Renal word kidney को रिप्रेजेंट करता है बेसिकली, तो रेनाल फेलियर मतलब किडनी फेलियर। तो कहते हैं ना, सुना होगा आपने कि किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल का किडनी फेल हो गया, तो वो यूरीमिया के केसेस हैं, है ना। यूरीमिया जब लंबा टाइम चलता है तो वो किडनी फेल कर देता है। क्लियर। तो अब सवाल ये आता है कि सर एक पेशेंट है, किडनी फेल हो चुकी है और ब्लड में जो है यूरिया बढ़ता जा रहा है, तो ऐसे पेशेंट्स में हम क्या करते हैं, ऐसे पेशेंट्स में एक ट्रीटमेंट होता है जिसको कहा जाता है Hemodialysis. क्या कहेंगे? Hemodialysis. Hemodialysis में बेसिकली हम एक मशीन यूज़ करते हैं, उसको कहा जाता है डायलाइजिंग यूनिट और या फिर आर्टिफिशियल किडनी कहते हैं उसको। अब जैसा नाम से दिख रहा है आपको आर्टिफिशियल किडनी, यानी ये क्या काम करेगी, ये ब्लड से नाइट्रोजनस वेस्ट निकालने का काम करेगी। आपने सुना होगा इस बारे में कि उनके कोई इंडिविजुअल है जिनको किडनी फेल हो गया तो वो डायलिसिस के लिए बार बार हॉस्पिटल उनको जाना पड़ता है। तो डिपेंडिंग ऑन कि कितना किडनी ख़राब है उसके अकॉर्डिंग डायलिसिस की फ्रीक्वेंसी जो है वो डिसाइड की जाती है। तो बेसिकली आर्टिफिशियल किडनी या डायलाइजिंग यूनिट एक ऐसी मशीन है जो पेशेंट के ब्लड से nitrogenous waste, urea, uric acid और अमोनिया जो है वो बाहर निकालती है। ठीक है, इस टेक्निक को कहा जाता है Hemodialysis. अब एक सिंगल डायग्राम से मैं आपको एक बार Hemodialysis समझाना चाहता हूँ। यहाँ पे देखो, Hemodialysis में बेसिकली क्या किया जाता है कि पेशेंट की आर्टरी से ब्लड निकाला जाता है। ये पेशेंट की आर्टरी देखो, इस पिक्चर में ये आर्टरी है, एक सेकेंड कलर चेंज कर लेते हैं। ये पेशेंट की आर्टरी और ये पेशेंट की वेन। ब्लड कहाँ से निकालेंगे हम? ब्लड निकाला जाता है पेशेंट की आर्टरी से। ब्लड पेशेंट की आर्टरी से निकलकर इस ट्यूब में आएगा। ठीक है, जैसे ही हम ब्लड निकालते हैं इमीडिएट हम ब्लड में हेपेरिन इंजेक्ट कर देते हैं। क्या इंजेक्ट करते हैं? हेपेरिन। हेपेरिन आपको पता ही होगा एक नेचुरल एंटीकोएगुलेंट है। देखो जैसे ही ब्लड बॉडी से बाहर आएगा उसकी टेंडेंसी होगी क्लॉट करने की, और अगर ब्लड क्लॉट हुआ तो फ्लो नहीं होगा, फ्लो नहीं होगा तो मशीन में नहीं जाएगा, प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाएगा, है ना। अगर हम चाहते हैं कि भाई ब्लड को फिल्टर करें तो हमें इस मशीन से इसको पास ऑन करना होगा। ब्लड यहाँ से निकलेगा और ये पूरा यहाँ से होता हुआ अब ये यहाँ पे एंटर कर रहा है इस डायलाइजिंग यूनिट या आर्टिफिशियल किडनी में, इस तरह से मूव करता है डायलाइजिंग यूनिट में। तो ये फ्लो तभी कर पाएगा जब ये क्लॉट ना हो। तो इसके लिए एक एंटीकोएगुलेंट यानी जो ब्लड को क्लॉट होने से रोके हेपेरिन, उसको इंजेक्ट कर दिया जाता है। बाद में इस ब्लड को पास करता है इस डायलाइजिंग यूनिट में, और डायलाइजिंग यूनिट में इस ब्लड में से नाइट्रोजनस वेस्ट्स बाहर आ जाते हैं और फिर फिर ब्लड क्लीन होने के बाद वापस से हम उस ब्लड को डाल देते हैं वेन के अंदर। यानी कि कुल मिला के आपने ब्लड निकाला है आर्टरी से, उसको डाला है डायलाइजिंग यूनिट में, और डायलिसिस होने के बाद में उस ब्लड को वापस आप लोग डाल देते हो वेन के अंदर।
और मीनवाइल <clears throat> जब ब्लड आर्टरी से बाहर आता है तो आप हेपेरिन इंजेक्ट करते हो, और जब ब्लड वापस बॉडी में डालते हो तो यहाँ पर वापस हेपेरिन के अफेक्ट को कम करने के लिए यहाँ पर आप वापस एंटी हेपेरिन इंजेक्ट करते हो। क्लियर? तो जब ब्लड बाहर आएगा हेपेरिन इंजेक्ट करना होगा और ब्लड को वापस अंदर डालोगे तो वापस एंटी हेपेरिन यानी हेपेरिन का ऑपोजिट जो है यहाँ पर इंजेक्ट किया जाता है। क्लियर? अभी डायलाइजिंग यूनिट कैसे काम करता है भाई? जो मैंने ब्लड यहाँ पर पास किया इस मशीन में, इस ब्लड में क्या क्या प्रेजेंट था? इस ब्लड में यूरिया प्रेजेंट है, यूरिक एसिड प्रेजेंट है और अमोनिया प्रेजेंट है, यानी नाइट्रोजनस वेस्ट प्रेजेंट है। और जो ब्लड यहाँ से आया इसमें ये सब प्रेजेंट नहीं है, इसका मतलब डायलिसिस मशीन में ये सब निकल गया। कैसे निकला, उसके पीछे का मैकेनिज्म कैसा है, वो हम समझते हैं यहाँ पे। इस मशीन को देखते हैं हम एक बार। देखो इस मशीन के अंदर बेसिकली एक फ्लूइड भरा होता है जिसको आप कहते हो डायलिसिस फ्लूइड या डायलाइजिंग फ्लूइड। ये डायलाइजिंग फ्लूइड है इसके अंदर। इस फ्लूइड का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो हमने एग्जैक्ट वैसा रखा जैसा कि ब्लड प्लाज्मा है, यानी प्लाज्मा का कॉन्सेंट्रेशन और इस डायलाइजिंग फ्लूइड का या डायलिसिस फ्लूइड का कॉम्पोजिशन क्या है, सेम कॉम्पोजिशन है बिल्कुल। लेकिन इस डायलिसिस फ्लूइड में नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं होते। डायलिसिस फ्लूइड में क्या है, नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं होते, बाकी कॉम्पोजिशन सेम टू सेम है। अब इन डायलिसिस फ्लूइड में से एक सेलोफेन ट्यूब पास करते हैं। देखो इस तरह से ना कर्व्ड रखते हैं हम इसको ना ऐसा, तो मैं ऐसा, ऐसा आपको समझाने के लिए स्ट्रेट रख रहा हूँ इसको। ये डायलाइजिंग फ्लूइड में से हमने एक सेलोफेन ट्यूब पास की, ठीक है, और सीधा नहीं रहता, इस तरह से रहता ये, वो इस तरह से इसलिए करते ताकि लंबा टाइम मिल जाए इसको मीडियम के अंदर। तो ये क्या है, ये है सेलोफेन ट्यूब। और सेलोफेन ट्यूब की खास बात ये होती है कि सेलोफेन ट्यूब सेमी परमिएबल रहती है, है ना, यानी ये परमिएबिलिटी शो करती है बेसिकली, यानी कि सब्सटेंसेस का यहाँ पर मूवमेंट हो सकता है as per the concentration gradient. Concentration gradient के हिसाब से डिफ्यूजन यहाँ इस मेम्ब्रेन के थ्रू, सेलोफेन मेम्ब्रेन के थ्रू क्या हुआ है, पॉसिबल है। अब आप समझें इस बात को, समझें इस बात को, मैंने क्या कहा, इस फ्लूइड का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो सेम है प्लाज्मा के। अब आप समझो, जैसे मैं नॉर्मल बात करता हूँ, सोडियम की बात करता हूँ, तो जितना प्लाज्मा में सोडियम का कॉन्सेंट्रेशन है उतना ही सोडियम का कॉन्सेंट्रेशन है इस सेलोफेन ट्यूब में। तो क्या सोडियम का मूवमेंट होगा? नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं है ना, क्योंकि कॉम्पोजिशन सेम है। तो जिन जिन चीज़ों का हमने कॉम्पोजिशन सेम रखा उसका तो मूवमेंट होगा नहीं। बात करते हैं नाइट्रोजनस वेस्ट की, समझो यूरिया की बात करते हैं हम, यूरिया यूरिया ब्लड में प्रेजेंट है, लेकिन क्या फ्लूइड में हमने नाइट्रोजनस वेस्ट डाले? नहीं डाले, यानी बाहर नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं है, अंदर नाइट्रोजनस वेस्ट प्रेजेंट है। तो सेलोफेन ट्यूब से ऑटोमेटिकली सारा नाइट्रोजनस वेस्ट कहाँ आ जाएगा, इस डायलिसिस फ्लूइड में, चाहे यूरिया हो, यूरिक एसिड हो, क्रिएटिनाइन हो, ये सारे के सारे मूव कर जाएंगे डायलिसिस फ्लूइड के अंदर। तो जो ब्लड यहाँ से अंदर एंटर हुआ उसमें नाइट्रोजनस वेस्ट प्रेजेंट है, और जो यहाँ से एग्जिट हुआ उसमें नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं है। कहाँ गए? फ्लूइड के अंदर चले गए। तो कंटिन्यूस क्या होगा? कंटिन्यूस फ्लूइड में नाइट्रोजनस वेस्ट एक्यूमुलेट होता जाएगा। इसलिए क्या करते हैं कि फ्रेश फ्लूइड जो है हम कंटिन्यूस अंदर की तरफ डालते रहते हैं। यहाँ पे यहाँ से कंटिन्यूस फ्रेश फ्लूइड जाता रहेगा और धीरे धीरे इस फ्लूइड में जमा होते रहेंगे नाइट्रोजनस वेस्ट, तो नाइट्रोजनस वेस्ट वाले फ्लूइड को वापस बाहर निकाल लिया जाता है। इस तरह से ये फ्लूइड भी मूव करता रहता है, क्योंकि अगर हमने फ्रेश फ्लूइड बार बार इंट्रोड्यूस नहीं किया तो बाहर भी क्या होगा, धीरे धीरे नाइट्रोजनस वेस्ट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता जाएगा। फिर अगर ये प्लाज्मा के बराबर आ गया तो फिर इसका मूवमेंट रुक जाएगा। इसलिए हमें ये फ्लूइड कंटिन्यूस जो है मूव करवाना होता है। फ्रेश फ्लूइड डालते रहो और यूज्ड फ्लूइड को बाहर निकालते रहो। तो इस तरह से डायलिसिस मशीन काम करती है। एनसीईआरटी की लैंग्वेज में समझते हैं इसको। एनसीईआरटी कह रही है कि एक कॉइल्ड, कॉइल्ड क्यों रखी हमने? ताकि ज़्यादा समय तक ब्लड को अंदर मूव करने का टाइम मिले और उस हिसाब से डिफ्यूजन होता रहे। पोरस है ना, स्मॉल पोर्स प्रेजेंट होते हैं, इन्हीं पोर्स के थ्रू जो है मूवमेंट होगा नाइट्रोजनस वेस्ट का। सेलोफेन ट्यूब, ट्यूब किसकी बनी है? सेलोफेन नाम के मटेरियल की, सराउंडेड बाय डायलाइजिंग फ्लूइड, है ना। इस ट्यूब के बाहर आपको डायलिसिस फ्लूइड मिलेगा। फ्लूइड का कंपोजिशन बिल्कुल वैसा ही है जैसा का प्लाज्मा का है, लेकिन उसमें नाइट्रोजनस वेस्ट प्रेजेंट नहीं होते। और जब इस ट्यूब में से ब्लड मूव करेगा तो नाइट्रोजनस वेस्ट ब्लड में से मूव करके फ्लूइड में चले जाएंगे, बिकॉज बाहर वो नहीं है और अंदर उनका कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, तो हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन नाइट्रोजनस वेस्ट अपने आप मूव कर जाएंगे। और इस तरह से हमने ब्लड को नाइट्रोजनस वेस्ट से क्लियर कर दिया। किडनी फंक्शन नहीं कर रही थी, लेकिन ब्लड को बॉडी से बाहर निकाल के हमने उसे नाइट्रोजनस वेस्ट से क्लियर किया। अब ये तो था सिस्टम, डायलिसिस मशीन कैसे काम करती है। अब ओवरऑल पूरा प्रोसीजर क्या है Hemodialysis का, वो मैं समझ जाता हूँ आपको एनसीईआरटी की भाषा में। सबसे पहले एक कन्वीनियंट, कन्वीनियंट आर्टरी से ब्लड को ड्रेन किया गया। ब्लड जब बॉडी से बाहर आया तो उसमें इमीडिएट हेपरिन हमने इंजेक्ट कर दिया, वो एंटीकोएगुलेंट का काम करेगा, ब्लड को क्लॉट होने से रोकेगा, क्योंकि अगर ब्लड क्लॉट हो गया तो इस ट्यूब में से वो फ्लो नहीं होगा। उसके बाद में ब्लड को पंप करेंगे डायलाइजिंग यूनिट में। डायलाइजिंग यूनिट में जाने के बाद ब्लड में से नाइट्रोजनस वेस्ट क्लियर हो गए और ब्लड अब नाइट्रोजनस अब डायलाइजिंग यूनिट से बाहर आया। बाहर आने के बाद उसमें एंटी हेपरिन हमने वापस ऐड किया और उसको वापस हमने जो है वेन में डाल दिया, यानी ब्लड आर्टरी से आकर वापस वेन में इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है। तो इसको कहा जाता है Hemodialysis. और ये मेथड बेसिकली एक वरदान है उन हज़ारों यूरेमिया पेशेंट्स के लिए दुनिया भर में। ठीक है, बून, बून का मतलब होता है वरदान।
तो जो हज़ारों यूरेमिक पेशेंट्स है ऑल ओवर द वर्ल्ड, उनके लिए Hemodialysis एक वरदान की तरह काम करता है। तो ये था ऑल अबाउट यूरेमिया। ठीक है, यूरेमिया अगर टाइम पे ट्रीट नहीं किया जाता है तो अल्टीमेटली किडनी फेलियर होना तय है। नेक्स्ट सेकंड जो हम लोग आज डिस्कस करेंगे वो है रेनल कैलकुलाई। जैसा मैंने बोला कैलकुलाई वर्ड स्टोन के लिए यूज़ होता है, तो एक, एक हार्ड सब्सटेंस, कैलकुलाई का मतलब बेसिकली हार्ड सब्सटेंस हो जाता है एक तरह से। तो renal calculi basically kidney stone. ये किडनी का पिक्चर देखो आप, इसमें यहाँ पर आपको कैलिक्स के अंदर, पेल्विस में, ये यूरेटर में, इस तरह के ना स्टोन लाइक स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं। बेसिकली स्टोन केवल इसलिए बोला बिकॉज पत्थर कैसा हार्ड होता है ना, उसी तरह से ये हार्ड रहता है, पर ये स्टोन का नहीं बनता, ये बेसिकली कुछ कैल्शियम सॉल्ट्स से मिलके बनता है ये, तो इनको स्टोन्स कहा जाता है। और ये बेसिकली इनसॉल्यूबल मास है, ये इनसॉल्यूबल है जो इजीली डिजोल्व नहीं होते हैं। कुछ सॉल्ट्स का फॉर्मेशन हो जाता है और ये सॉल्ट्स क्रिस्टलाइन हो जाते हैं, जैसे कि ऑक्सलेट सॉल्ट्स, ये इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि किडनी स्टोन में बेसिकली कौन से सॉल्ट्स होते हैं, तो ऑक्सलेट्स हैं बेसिकली। ये ऑक्सलेट्स है और सॉल्ट्स यहाँ पे बने और ये क्रिस्टलाइन हो गए। क्रिस्टलाइन बनने के बाद में ये धीरे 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 इनके पार्टिकल्स, जो सॉल्ट के पार्टिकल्स है वो फ्यूज़ होते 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 धीरे धीरे एक बड़ा स्टोन का फॉर्मेशन कर देते हैं और किडनी के अंदर फॉर्म होता है। कई बार ऐसा होता है कि जब स्टोन बहुत ही छोटी साइज़ में रहता है तो डॉक्टर आपको कहते हैं कि ज़्यादा पानी पियो, तो जब आप ज़्यादा पानी पीते हो और समझो कोई छोटा सा स्टोन यहाँ पर है और तो ज़्यादा पानी पियोगे तो ज़्यादा यूरिन बनेगा, तो इन कलेक्टिंग डक्ट में से जब यूरिन फ्लो होता है बाहर की तरफ, तो इस फ्लो के साथ ये स्टोन यहाँ से निकल कर यूरेटर से होता हुआ, यूरिनरी ब्लैडर यूरेथ्रा से होता हुआ बॉडी से बाहर निकल जाता है। बट ये, अ, उसकी साइज़ पे भी डिपेंड करता है। ठीक है, बाकी और ज़्यादा डिटेल में हमें नहीं जाना, सिर्फ एनसीईआरटी तक ही हम इसको सीमित रखेंगे। आप बस ये ध्यान रखें कि जो किडनी स्टोन की आप बात करते हो बेसिकली सॉल्ट्स हैं और इनमें जो मेजर सॉल्ट्स रहते हैं वो होते हैं ऑक्सलेट्स। और आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट बात करते हैं ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस। जैसा स्टार्टिंग में डिस्कस किया कि ग्लोमेरुलस के इन्फ्लामेशन को ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस कहते हैं। अब एनसीईआरटी ने इतनी सी बात लिख के छोड़ दी कि it is inflammation of glomerular, glomeruli of kidney, लेकिन इतना सा मैं कहूँगा तो ये चीज़ समझ के बाहर होगी, इसलिए आपको समझना ज़रूरी है कि इन्फ्लामेशन क्या होता है। सबसे पहली बात, जब भी किसी ऑर्गन का या पार्ट का इन्फ्लामेशन होता है तब हम उसको रिप्रेजेंट करने के लिए सफिक्स यूज़ करते हैं आइटिस, जैसा हमने ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस में किया। और एग्जांपल्स दिखाता हूँ, आपने नाम सुना होगा टॉन्सिलाइटिस के बारे में, आपने नाम सुना होगा हेपेटाइटिस के बारे में, सबके पीछे आइटिस लग रहा है तो आइटिस का मतलब इन्फ्लामेशन, हेपेटाइटिस लीवर का इन्फ्लामेशन, टॉन्सिलाइटिस टॉन्सिल्स का इन्फ्लामेशन। तो कुछ इस तरह से मेडिकल में टर्म्स बनाए जाते हैं। अब बेसिकली अगर आप ये जानना चाहें तो इन्फ्लामेशन होता क्या है, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है। आपको वीडियोस मिल जाएंगे मेरे चैनल पे, बेसिकली इन्फ्लेमेशन पे पूरा एक वीडियो अपलोडेड है कि इन्फ्लेमेशन क्या होता है। मैं केवल आपको यहाँ पर ये समझाना चाहता हूँ कि इन्फ्लेमेशन एक ऐसी कंडीशन है जिसमें स्वेलिंग आती है, ठीक है, स्वेलिंग आने के साथ साथ में वहाँ पर हीट प्रोडक्शन होता है, यानी टिश्यू वार्म हो जाता है वो, ठीक है, पेन होने लगता है और वो एरिया रेडन होने लगता है वहाँ पे, मतलब रेडनेस आने लगती है। जब ये चार साइंस एक साथ प्रेजेंट हो तो उस कंडीशन को आप इन्फ्लामेशन कहते हैं। ये किसी इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है और किसी ट्रॉमा की वजह से भी हो सकता है। क्लियर? तो ये रहता है इन्फ्लामेशन। बेसिकली आप इसको एक बहुत ही वेग भाषा में समझना आप चाहो तो आप क्या समझ सकते हो कि सूजन आ गई है बेसिकली, पर केवल सूजन आना इन्फ्लामेशन नहीं होता, ये गलत है तरीका है इसको समझाने का। ये चार साइंस होते हैं इन्फ्लामेशन के। बाकी इन्फ्लामेशन पूरा डिटेल में अपलोडेड है, आप वहाँ पे डिटेल में पढ़ सकते हो। क्योंकि जो लोग neet यूजी की तैयारी कर रहे हैं वो सिर्फ इतना ध्यान रखें कि ग्लोमेरुलस का इन्फ्लामेशन Glomerulonephritis कहलाता है। नेक्स्ट बात करते हैं किडनी ट्रांसप्लांटेशन। ट्रांसप्लांटेशन क्या होता है बेसिकली? ट्रांसप्लांटेशन में ट्रांसप्लांट किया जाता है। ट्रांसप्लांट मतलब एक इंडिविजुअल से निकाल कर किसी दूसरे इंडिविजुअल में डाल देने को हम कहते हैं ट्रांसप्लांटेशन। जैसे आप सुनते हो किडनी ट्रांसप्लांटेशन कि किसी इंडिविजुअल का किडनी खराब था, इंडिविजुअल ए का किडनी खराब है, तो इंडिविजुअल बी से एक किडनी लिया और इसकी बॉडी में ट्रांसप्लांट कर दिया है, इसको कहते हैं किडनी ट्रांसप्लांटेशन। और ये बेसिकली तभी करते हैं जब हम दोनों किडनीज फेल हो जाएं, ठीक है। अब दोनों किडनीज फेल हो चुकी है, बॉडी में काम नहीं कर रही है दोनों ही, तो एक किडनी किसी और डोनर से लेकर उसको ट्रांसप्लांट कर दी जाती है पेशेंट की बॉडी में, और ये किडनी ट्रांसप्लांटेशन कहलाता है। और ये अल्टीमेट मेथड है correction of acute renal failure. अगर किसी कंडीशन की वजह से रीनल फेलियर हो गया, रीनल फेलियर मतलब किडनी फेलियर हो गया, दोनों ही किडनीज खराब हो चुकी है, तो एक ही तरीका बचता है आपके पास, वो है किडनी ट्रांसप्लांटेशन। और किडनी एक डोनर से आपको लेनी पड़ेगी। अब सवाल आता है कि ये डोनर कौन होगा, ये डोनर कौन होगा? तो देखो डोनर अब क्या होता है, ऐसा तो है नहीं कि किसी भी इंडिविजुअल ए का किडनी लिया और किसी भी इंडिविजुअल बी में डाल दिया, है ना, ये पॉसिबल नहीं हो पाता बिकॉज ऑफ दी, है ना, आ, क्या कहते हैं, एंटीजेंस की बात करेंगे हम यहाँ पे ना, दोनों में अलग अलग एंटीजेंस हैं। मैं देखो कौन से एंटीजन है डिटेल में नहीं जाएंगे, हर टिश्यू पे ना एंटीजेंस प्रेजेंट होते हैं, मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता। अगर आप लोगों को पता है इसके बारे में तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आओ और मुझे ये बताओ कि जब भी ऑर्गन का ट्रांसप्लांटेशन किया जाता है तो सबसे इम्पॉर्टेंट कौन से एंटीजेंस की मैचिंग ज़रूरी है, कौन से एंटीजेंस की मैचिंग ज़रूरी है वो आपको मुझे बताना है। मैं आपको एक हिंट देता हूँ, हिंट है chromosome number six, chromosome number six, ठीक है। अब आप मुझे बताओ कि मैं कौन से एंटीजेंस की यहाँ पर बात कर रहा हूँ। तो एंटीजेंस मैच नहीं होते, तो इसलिए आप जब भी ट्रांसप्लांटेशन किसी भी ऑर्गन की बात करो तो आप कहते हो कि सबसे बढ़िया अगर कोई डोनर होता है तो वो होता है उसका ट्विन, यानी जो उसका जुड़वा जो रहेगा वो। उसके बाद में उसके सिबलिंग्स आएंगे यानी भाई बहन उसके, फिर उसके बाद में उसके पेरेंट्स आएंगे, और उसके बाद में आएगा कोई और क्लोज रिलेटिव मतलब उसका।
ठीक है, अब उसके बाद भी देखो कितना ही आप मैच कराओ कोई भी टिश्यू, चांसेस हमेशा रहते ही हैं कि जो होस्ट का इम्यून सिस्टम है उसको रिजेक्ट कर दे। इसलिए ऐसे पेशेंट्स को हमेशा एक मेडिसिन पे रखा जाता है जिसको कहा जाता है इम्यूनोसप्रेसेंट। आप ये नहीं सोचें कि ये कोर्स में नहीं है या एनसीईआरटी में नहीं है। NCERT class twelfth, NCERT class twelfth में उस मेडिसिन का भी नाम लिखा है जो इम्यूनोसप्रेसेंट का काम करती है। इम्यूनोसप्रेसेंट मतलब क्या होता है? जो किसी की इम्यूनिटी को सप्रेस करे या कि कम कर दे। इम्यूनिटी सप्रेस करने से क्या होगा कि उसकी इम्यूनिटी जो है उस नए ऑर्गन को रिजेक्ट नहीं करेगी। चांसेस ऑफ रिजेक्शन कम करने के लिए हम इम्यूनोसप्रेसेंट पे डाल देते हैं पेशेंट को। तो क्लास ट्वेल्थ में आप लोग पढ़ोगे इसके बारे में, और अगर आपको ऑलरेडी इस मेडिसिन का नाम पता है, neet का सबसे फेवरेट क्वेश्चन है ये, वो इस मेडिसिन का नाम कि कौन सा इम्यूनोसप्रेसेंट यूज़ होता है। तो अगर आपको पता है इस इम्यूनोसप्रेसेंट के बारे में तो कमेंट सेक्शन में आएँ और ज़रूर मुझे इसके बारे में बताएं कि आपको क्या लगता है कि कौन सा इम्यूनोसप्रेसेंट यूज़ किया जाता है। और अगर नहीं पता और neet की तैयारी कर रहे हो तो आपको ये चैप्टर वापस से पढ़ना पड़ेगा। क्लियर? तो एक फंक्शनिंग किडनी यूज़ की जाती है in transplantation from a donor, और डोनर कौन होगा? प्रेफरेबली एक क्लोज रिलेटिव होगा आपका, ताकि चांसेस ऑफ रिजेक्शन कम हो सके by the immune system of the host. Clear? और लेकिन आजकल जो मॉडर्न क्लिनिकल प्रोसीजर्स आए हैं, यानी जो क्लिनिकल प्रोसीजर्स मतलब आप समझ लो सर्जरी की टेक्निक्स, सर्जिकल टेक्निक्स, जो क्लिनिकल सर्जरीज हम करते हैं, भाई कुछ सिंपल सी चीज़ तो है नहीं, किडनी ट्रांसप्लांटेशन एक कॉम्प्लेक्स सर्जरी है। तो ये सर्जिकल मेथड्स आजकल इतने ज़्यादा एडवांस्ड हो गए हैं कि जो सक्सेस रेट है इस टेक्निकल टेक्निक के, इस, इस कॉम्प्लिकेटेड टेक्निक के, इसके सक्सेस रेट्स काफ़ी अच्छे आ रहे हैं इस पर। ठीक है, तो ये होता है किडनी ट्रांसप्लांटेशन। जाते जाते एक और क्वेश्चन मैं क्लास ट्वेल्थ में से और जो neet में बहुत बार आता है क्लास ट्वेल्थ में से और पूछ लेता हूँ। I hope आप मुझे कमेंट सेक्शन में आकर इसका आंसर देंगे। क्वेश्चन ये है कि आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा कि इम्यूनिटी दो टाइप की होती है, एक होती है सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी और एक होती है एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी या ह्यूमोरल इम्यूनिटी। अब मेरा सवाल ये है कि जब हम कह रहे हैं कि आपका इम्यूनिटी एक डोनेटेड ऑर्गन को रिजेक्ट कर सकता है, तो वो कौन सी इम्यूनिटी है, सीएमआई या एएमआई? दो ही ऑप्शन है आपके पास, इन दोनों में से एक चुनना है कि कौन सी इम्यूनिटी की वजह से एक ट्रांसप्लांटेड ऑर्गन, किडनी की बात कर लो, एक ट्रांसप्लांटेड किडनी फेल हो सकती है, इनमें से कौन सी इम्यूनिटी उसको रिजेक्ट कर सकती है। ये neet का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, चाहे आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, केवल neet नहीं, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में आता है। तो आप कमेंट सेक्शन में आएँ और मुझे इसका आंसर दें। फिर भी अगर आपको किसी तरह की कोई डाउट रहते हो, कुछ आपको एक्स्ट्रा पढ़ना हो, तो आप मुझे इन तीन जगहों पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मेरा व्हाट्सएप नंबर है ये, मेल आईडी पे कांटेक्ट करो और इंस्टाग्राम हैंडल पे भी मुझसे बात कर सकते हो आप। और अगर आपको लगता है हमारे वीडियोस बहुत हेल्पफुल है आप लोगों के लिए और आप काफ़ी कुछ सीख रहे हैं इनसे, तो ज्वाइन करें हमारे चैनल को, सपोर्ट करें हमें, मेंबर बने और मेंबर बनने के तुरंत बाद हमें व्हाट्सएप करें ताकि हम आपको हमारे मेंबर वाले ग्रुप में ऐड कर सकें, जहां पे हम और हेल्दी डिस्कशंस करते हैं अबाउट एनी डाउट या any any suggestion from your side या कोई और अलग से टॉपिक पढ़ना हो तो उस बारे में। चलिए फिर that's it, thanks a lot for watching us.